हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आदर्श सीनियर सेकेंडरी स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस पे। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास-8 के फोर्टीन्थ चैप्टर की third exercise, question number 1, part first. Part first है eighty twenty four twenty eight x power four divide fifty six x. हमें इसको डिवाइड करना है, फिर इसको सॉल्व करना है, ठीक है। डिवाइड करना है तो twenty eight x power four by में फिफ्टी सिक्स एक्स, तो ट्वेंटी एट और फिफ्टी सिक्स से कैंसिल हो जाएगा टू पे, हमें पता है ट्वेंटी एट टू जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है। एंड एक्स की पावर कितनी है फोर, डिवाइड में कितना है एक्स, तो जैसा कि हमें पता है पावर फोर है तो हम एक्स को लिखेंगे फोर टाइम्स एंड डिवाइड में हो जाएगा टू एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, एक्स की पावर थ्री बाय में टू। ये आपका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट है। अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट पार्ट सेकंड। तो यहाँ पे हमें गिवन है minus thirty six y power three divide nine y power two. तो माइनस थर्टी सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, nine multiply four, thirty six हो जाएगा nine multiply four and Y की पावर कितनी है थ्री, तो हम वाई को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया है एंड डिवाइड में कितना है नाइन, वाई की पावर कितनी है टू, तो वाई को हमने टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया, तो नाइन से नाइन कैंसिल, तो कितना रह गया माइनस वाई, एंड यहाँ पे पावर कितनी है टू, तो यहाँ पे वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, कितना रह जाएगा माइनस फोर वाई, ठीक है। तो सेकंड पार्ट समझ आ गया होगा। अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट पार्ट थर्ड। तो यहाँ पे है third part sixty six P Q square R cube divide eleven Q R square, ठीक है। सिक्सटी सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, सिक्स मल्टीप्लाई इलेवन, पी की पावर वन है, आर क्यू की पावर कितनी है टू, तो Q multiply Q multiply R power कितनी है थ्री, तो R multiply R multiply R divide में कितना हो जाएगा इलेवन क्यू, आर की पावर टू है, ठीक है। तो आर की पावर टू को हम टू टाइम्स यहाँ पे लिखते हैं, उसके आगे हम कैंसिल करेंगे, इलेवन से इलेवन कैंसिल हो जाएगा, क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, आर की स्क्वायर है, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, कितना रह जाएगा सिक्स, पी की पावर वन, क्यू की पावर वन एंड आर की पावर भी वन, तो आंसर हो जाएगा सिक्स पी क्यू आर, ठीक है। अब हम कर रहे हैं next part fourth, thirty four x power three Y power three Z power three divide fifty one x Y square Z power three, ठीक है। तो हम इसको लिखते हैं थर्टी फोर को लिखेंगे सेवनटीन मल्टीप्लाई टू, एक्स की पावर थ्री है तो हमने एक्स को थ्री टाइम मल्टीप्लाई किया है, वाई की पावर थ्री है तो वाई को हमने थ्री टाइम मल्टीप्लाई किया है, एंड जेड पावर थ्री है तो जेड की पावर, जेड को भी हमने थ्री टाइम मल्टीप्लाई किया है। और डिवाइड में है fifty one seventeen multiply three multiply x, Y की पावर टू है y multiply y, Z power three, Z multiply Z multiply Z. तो थ्री टाइम है तो हमने थ्री टाइम इसको कैंसिल किया है, ठीक है। वाई की पावर टू यहाँ पे है, यहाँ पे वाई की पावर टू है, ये कैंसिल हो जाएगा, सिंगल वाई रह जाएगा। अब हम एक्स को एक्स के साथ कैंसिल करेंगे एंड सेवनटीन को सेवनटीन के साथ, तो कितना रह जाएगा टू बाई थ्री, एक्स की पावर टू हो जाएगा एंड वाई की पावर वन। तो समझ आ गया होगा अपना आंसर है two by three x square y, ठीक है। अब हम कर रहे हैं फिफ्थ पार्ट लास्ट में है, तो ये हो जाएगा twelve eight power eight B की power eight divide minus six A की पावर सिक्स बी की पावर फोर। सोल्व करेंगे, ट्वेल्व को लिखेंगे सिक्स मल्टीप्लाई टू ए की पावर एट बी की power eight divide minus six A की पावर सिक्स बी की पावर फोर। सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा, आंसर में रहेगा माइनस टू, ठीक है। ए की पावर एट को हम कैसे लिख सकते हैं, ए की पावर सिक्स मल्टीप्लाई ए की पावर टू, क्योंकि बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, यहाँ पे पावर ऐड है तो हम बेस में इसको अलग अलग करके लिख सकते हैं, ठीक है। एंड बी की पावर एट को हमने लिखा है बी की पावर फोर मल्टीप्लाई बी की पावर फोर, और डिवाइड में भी ए की पावर सिक्स है बी की पावर फोर है, तो ए की पावर सिक्स से ए की पावर सिक्स कैंसिल, बी की पावर फोर से बी की पावर फोर कैंसिल, ठीक है। तो कितना हो जाएगा माइनस टू ए की पावर टू एंड बी की पावर फोर, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट है। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you.